नमस्कार दोस्तों, हमारे SMARTALUMINIUM channel में आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों आज मैं बताने वाला हूं aluminium partition के बारे में। Aluminium partition का मेजरमेंट किस तरीके से निकाला जाता है। दोस्तों मैं कौन सा पार्टीशन का पाइप के बारे में बात कर रहा हूं आपको बता दे रहा हूं। ढाई इंच बाई डेढ़ इंच का जो aluminium partition होता है, जिसको बोलते हैं Glazing Clip Partition, उसका मेजरमेंट आपको कैसे निकालना है। दोस्तों उसमें आपको मैं ये भी बताऊंगा आपको पहले कौन सा पाइप कटिंग करना चाहिए। जो भी आप जैसे दुकान में कोई पार्टीशन बना रहे हैं तो आपको दोस्तों उसमें कौन सा पाइप पहले कटिंग करना चाहिए, क्या ऊपर का पहले कटिंग करना चाहिए या हाइट का आपको पूरा फुल साइज के कटिंग करना चाहिए। इस पे ही दोस्तों आपको पूरी डिटेल में आज मैं बताने वाला हूं aluminium partition के बारे में। तो दोस्तों समय बिल्कुल नहीं वेस्ट करना चाहता हूं मैं, ठीक है, बहुत ही कीमती समय होता है दोस्तों सबका। तो दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पे अभी तक नए हैं और यह पहली बार वीडियो देख रहे हैं, subscribe नहीं किए हैं तो subscribe यार कर लो। चलिए दोस्तों चलते हैं ड्राइंग पेपर पे, वहीं पे आपको सारा डिटेल में एकदम क्लियर मैं बताऊंगा कैसे उसका मेजरमेंट निकालेंगे, सब कुछ बताऊंगा। तो चलिए दोस्तों चलते हैं ड्राइंग पेज पे।
दोस्तों देख सकते हैं मैं ड्राइंग पे आ चुका हूँ। सबसे पहले मैं आपको देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे दिखा देता हूँ, ढाई बाई डेढ़, ढाई इंच बाई डेढ़ इंच का जो पाइप होता है डीपी और एसपी, ठीक है दोस्तों, उसी के बारे में हम आज बता रहे हैं। वो Glazing Clip Partition उसको बोलते हैं, उसी का ड्राइंग मैं बनाया हूँ और उसी के बारे में मैं बताऊंगा आपको। चलिए दोस्तों देखिए, सबसे पहले मैं आपको एक चीज़ जो बता रहा हूँ, ये चीज़ आप लोग ध्यान दीजिए, ठीक है। अब आप लोग सबसे ज़्यादा कंफ्यूज क्या रहते हैं, कोई भी सब लोग कंफ्यूज यही रहते हैं कि सबसे पहले कौन सा पाइप हमें कटिंग करना चाहिए, या हाइट में कटिंग करना चाहिए या पूरा ऊपर का चौड़ाई कटिंग करना चाहिए। तो दोस्तों इसी के बारे में हम आज आपको कंफर्म बताने वाले हैं। आप पार्टीशन का जो भी मेजरमेंट लेने जाते हैं, मेजरमेंट आप ले लीजिए, उससे पहले आप डिसाइड ये कर लीजिए आपका दरवाज़ा का चौड़ाई कितना रखना है, तीस इंच रहेगा या छत्तीस इंच रहेगा। दो ही मेजरमेंट लगभग नब्बे परसेंट लोग ऐसे है रखते हैं, ठीक है। कुछ लोग तीस इंच रखते हैं, कुछ लोग छत्तीस इंच रखते हैं। तो दोस्तों छत्तीस इंच रखने में ज़्यादा अच्छा रहता है, इसलिए मैं छत्तीस इंच यहाँ पे डोर लिखा हूँ, क्योंकि ऑफिस वगैरह में जो पार्टीशन लगाया जाता है, दुकान पे जो पार्टीशन लगाया जाता है, छत्तीस इंच का अगर डोर आप रख रहे हैं तो तीस इंच का जो उनका टेबल वगैरह रहता है, टेबल आसानी से दरवाजे के अंदर से बाहर हो सकता है, इसीलिए छत्तीस इंच का डोर हमेशा बनाना चाहिए। या क्लाइंट को आप ऐसा गाइड कर सकते हैं, छत्तीस इंच का सर आप यहाँ पे दरवाज़ा का मेजरमेंट अंदर अंदर करिए, तो ये सबसे अच्छा रहता है। तो अब जो अब दोस्तों अगर आपका ये डिसाइड हो गया, उसके बाद आपको क्या करना है, जो भी आपका पूरा मेजरमेंट चौड़ाई है, समझ लीजिए यहाँ दीवार से इस दीवार तक मेजरमेंट है। और दोस्तों मैं आपको ये बता दे रहा हूँ, ये हम एक दुकान जैसे एग्जांपल पकड़ के चलिए, एक कोई भी दुकान है और उसका शटर हम ओपन करते हैं तो वहाँ पे पार्टीशन लगाया जाता है, तो उसी के बारे में समझ लीजिए एक दुकान है, उसके अंदर हम पार्टीशन लगा रहे हैं। ऊपर का जो आपका चौड़ाई है, ठीक है, नीचे का भी वही रहेगा और हाइट का जो इस साइड में है इस साइड में भी वही रहेगा। अगर थोड़ा बहुत छोटा बड़ा है तो मैं आपको बता दे रहा हूँ, जो भी छोटा मेजरमेंट रहेगा ऊपर और नीचे में वही छोटा मेजरमेंट आपको लिखना है, और लेफ्ट और राइट में हाइट में आपका जो भी छोटा रहेगा वही आपको लिखना है। आधा पौना इंच छोटा बड़ा रहेगा तो आपको छोटा मेजरमेंट लिखना है। आपको इसमें कौन सा पाइप सबसे पहले कटिंग करना चाहिए काम स्टार्ट करते समय। तो दोस्तों देखिए, दोनों साइड में अगर दीवार है तो आपको सबसे पहले कटिंग करना चाहिए ऊपर वाली पाइप, और वो भी पूरा फुल मेजरमेंट जितना आपका मेजरमेंट है। जैसे नीचे आप देख सकते हैं यहाँ से यहाँ तक, आप नीचे ऐसा समझ रहे हैं तो दोस्तों यहाँ से भी समझ सकते हैं, यहाँ से यहाँ तक पूरा फुल मेजरमेंट जो है हमारा वही नीचे भी है, मैं नीचे लिखा हूँ, ठीक है। यहाँ से देखिए तीर मार के लिखा हूँ, एल से लेंथ, ठीक है, उसको चौड़ाई बोलते हैं, विड्थ भी बोलते हैं, 108 इंच, इसको बोलते हैं हम 9 फीट। तो 9 फीट आपकी चौड़ाई अगर पूरा है तो वो 108 इंच अगर दोस्तों आपका ये एग्जाम्पल के लिए मैं मेजरमेंट लिखा हूँ, 108 इंच ये और ये छियानवे इंच, 8 फीट। तो जो भी आपका मेजरमेंट रहेगा चौड़ाई पूरा फुल, वो मेजरमेंट से आपका ऊपर वाला पाइप कटिंग होगा, ठीक है। अब जैसे ये हमारा 108 है तो ये 108 का ये टोटल एक नंबर, 108 का ये टोटल दोस्तों एक पाइप हमारा ये कटिंग होगा, ठीक है। एक पीस जो है 108 इंच का कटिंग होगा। कौन सा? ये ऊपर का है। तो चलिए मैं यहाँ पे यू बना देता हूँ, ये ऊपर का हो गया। अब दूसरा, दूसरा कौन सा कटिंग करना है, ये पाइप अगर आप कटिंग कर लेते हैं तो आपको एक दो तीन चार ये सब पाइप आपका कटिंग हो जाएगा। Glazing क्लिफ भी आप कटिंग करके ले जा सकते हैं साइड पे, ठीक है। तो ये नीचे का पाइप सबसे इम्पोर्टेंट होता है दोस्तों। अब इसको कटिंग करने के लिए आपका डिसाइड ये हो चुका है, 36 इंच का डोर है अंदर अंदर, यहाँ से यहाँ तक 108 इंच है, उसमें से आपको 36 इंच सबसे पहले माइनस कर देना है। 36 इंच दोस्तों जब भी आप माइनस करेंगे तो आपका कितना बचेगा, 72, 72 इंच आपका बचेगा। 108 में 36 गया 72, 72 में से दोस्तों और आपको माइनस करना है 4.5 इंच। अब वो 4.5 इंच कौन सा माइनस करना है, देखिए 1.5 इंच का ये पाइप हमारा आया है नीचे तक पूरा, 1.5 इंच का ये पाइप भी आया है पूरा नीचे तक, और 1.5 इंच का ये भी पाइप पूरा नीचे तक आया है। ये वाला पाइप नीचे तक नहीं आया दोस्तों, ये अंदर अंदर ये, ये नीचे तक आया है। ये पाइप नीचे वाली जो है हमारी इस पाइप की अंदर है, तो इसका 1.5 इंच, 1.5 इंच इसका और 1.5 इंच इसका, 4.5 इंच हो गया। और 36 इंच जो मैंने पहले माइनस किया था, तो टोटल 108 में 36 माइनस हुआ था, 72 आया था। अब 72 में से हमें 4.5 और माइनस करना है। तो दोस्तों अब यहाँ पे आप चाहिए तो ऐसे ही माइनस कर सकते हैं, ठीक है। मैं तो यहाँ पे डायरेक्ट माइनस करके लिख दे रहा हूँ, ठीक। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे माइनस कर दिया सिक्सटी सेवन हाफ। ये दोस्तों हमारा नीचे का पाइप कटेगा, ठीक है, ये बराबर एक पीस। ये हमारा एन, मैं यहाँ पे एन बना देता हूँ, ये नीचे का पाइप हो गया। कौन सा? ये वाली पाइप। अब दोस्तों ये वाली पाइप अगर आपकी कट गई तो समझ लीजिए आपका पार्टीशन का नब्बे परसेंट काम यहाँ पे कटिंग हो गया। क्यों? कि यही पाइप सबसे इम्पोर्टेंट होती है। ये पाइप का अगर आपका मेजरमेंट निकल गया, इसका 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 फास्ट निकल जाता है। ये वाली हाइट की जो आपकी पाइप है, ये वाली पाइप आपकी अंदर अंदर है, इस वाली नीचे वाली पाइप में ज्वाइंट है, ऊपर वाली पाइप में ज्वाइंट है। तो आपको ये चौड़ाई का पाइप कटिंग करना है तो क्या करना है बता देता हूँ। इसका डेढ़ इंच, ये जो आपका सिक्सटी सेवन सड़सठ हाफ है, डेढ़ इंच इसमें और माइनस करना है, क्योंकि ये डेढ़ इंच डीपी पाइप लगेगा ना मिडल बीच में, ये वाली पाइप जो है डेढ़ इंच और माइनस करेंगे इसके लिए, तो आपका ये और ये इसका मेजरमेंट निकलेगा। क्योंकि दोस्तों ये बीच में जो डालेंगे आप टुकड़ा टुकड़ा डालेंगे ना, ये अक्खा थोड़ी थोड़ी जाएगा, यहाँ से ज्वाइंट होएगा यहाँ तक, फिर यहाँ से ज्वाइंट होएगा यहाँ तक, ये बीच में एक पाइप नीचे तक आ रही है, तो इसका डेढ़ इंच हमें माइनस करना पड़ेगा तब ये जाके, ठीक है। ये, ये जो नीचे वाली पाइप है ये हमारा सिक्सटी सेवन हाफ है, तो इसमें हम क्या करेंगे, माइनस करेंगे डेढ़ इंच। चलिए इसमें हम माइनस कर देते हैं, ठीक है, इसमें हम डेढ़ इंच माइनस कर देते हैं, डेढ़ इंच माइनस कर दीजिए। उसके बाद दोस्तों आपका कितना बचा यहाँ पे, छाछठ, ये छाछठ, इसमें से आप क्या करेंगे, दो का भाग दे देंगे छाछठ में से, ये छाछठ में से दो का भाग देंगे तो दोस्तों यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, यहाँ पे दिख नहीं रहा है, ठीक है। तो ये आपका जो है तैंतीस आया, तैंतीस इंच का दोस्तों आपका चार पाइप कटिंग होगा, चार पीस। अब ये चार पीस क्यों कटिंग होगा दोस्तों, आप देख सकते हो ऐसे ही ये एक पाइप हो गया, ये भी एक पाइप हो गया, ये भी एक पाइप हो गया, ये भी एक पाइप हो गया, चार पाइप यहाँ पे टोटल हुआ, तो ये तैंतीस इंच का कटिंग होगा, ठीक है। ये आपका मेजरमेंट निकल गया। और दरवाजे का ऊपर जो ये पाइप है, ये आपका जितना छत्तीस इंच अंदर अंदर दरवाज़ा का साइज है पूरा, उतना ही आपका मेजरमेंट से छत्तीस इंच का एक पाइप और कटेगा। तो यहाँ पे चाहिए तो आप छत्तीस इंच का एक पाइप और लिख सकते हैं, छत्तीस का एक, ठीक है दोस्तों। तो इस तरीके से आपका चौड़ाई का पाइप टोटल कटिंग हो चुका है। अब बचा हाइट का, ऊपर वाली पाइप आपकी पूरा अक्खा हुई है, पूरा मतलब फुल साइज से कटिंग हुआ है। तो हाइट वाली पाइप तो आपको जो ये कटिंग होएगी इसमें ही ज्वाइंट होएगा, वो हाइट वाली पाइप ऊपर वाले में ज्वाइंट होएगा। ऊपर वाला पाइप डेढ़ इंच हमारा ये छियानवे इंच में से डेढ़ इंच हमें माइनस करना है, और नीचे के साइड में ये पाइप पूरा फुल साइज है, ज़मीन में टच रहेगा, ठीक है। ये वाली पाइप इसमें ज्वाइंट होती है, और ये वाली पाइप जो आएगी ऊपर से डेढ़ इंच माइनस होएगा दोस्तों, यहाँ ज़मीन में टच रहेगी। दरवाजे के साइड में जो रहेगा ये भी ज़मीन में नीचे टच रहेगा। ऊपर के साइड में एक पाइप, दो पाइप, तीन पाइप ये ज्वाइंट होता है, बीच वाला जो है पाइप आपका अंदर अंदर रहेगा। दोस्तों ये चीज़ याद रखिए, कुछ लोग क्या करते हैं, ये यहाँ तक पूरा फुल कर देते हैं, ठीक है, ये वाली पाइप भी फुल कर देते हैं, इसको भी टुकड़ा टुकड़ा कर देते हैं। तो इनको छः टुकड़ा लगाना पड़ता है, एक दो तीन चार पाँच छः। बट दोस्तों कोई भी इस तरीके से काम बिल्कुल ना करे। कोई भी अगर आपको पार्टीशन बीच में से आके ऐसा धक्का मारता है, यहाँ दीवार की साइड में तो नहीं प्रेस कर सकता है, बट बीच में से कोई हिलाएगा तो हिलने लगता है। इसलिए नीचे का पाइप आपको कभी भी अक्खा करना है, हाइट वाली पाइप बीच में जो रहेगी वो आपको इसमें ज्वाइन करना है एंगल मार के, जैसे मैं बता रहा हूँ उस तरीके से करें। डेढ़ इंच माइनस होके ये पाइप आपका कटेगा, ये भी आपका नीचे तक पूरा फुल आ रहा है, डेढ़ इंच माइनस हुआ, ये भी डेढ़ इंच माइनस हुआ। तो आपका हाइट में जो पूरा साइज है ये देख सकते हैं छियानवे, इसमें से दोस्तों आपका डेढ़ इंच माइनस हो गया। ठीक है, मैं माइनस कर देता हूँ डेढ़ इंच, तो दोस्तों ये डेढ़ इंच हमारा माइनस हो गया। ठीक है, डेढ़ इंच माइनस होने के बाद दोस्तों आपको मालूम है कितना हो गया, नाइन्टी फोर हाफ। ये दोस्तों हमारा कितना पाइप कटेगा, तीन। ठीक है, तीन पीस। तो चौरानवे हाफ का तीन पीस हमारा कटिंग होएगा। तीन पीस ये हमारा कटिंग हुआ। कौन कौन सा पाइप दोस्तों आप समझ गए होंगे, फिर भी मैं बता दे रहा हूँ आपको। एक पाइप ये कटिंग हुआ, दूसरा ये, तीसरा ये। एक पाइप ये हाइट वाली आपकी बाकी है। ये वाला आपको तीन इंच माइनस करना है हाइट में, क्यों कि नीचे वाली पाइप और ऊपर वाली पाइप अक्खा है, ये बीच में है, तो तो आपको छियानवे इंच में से तीन इंच माइनस करना है। सीधा डायरेक्ट दोस्तों सिंपल सा आंसर है नाइन्टी थ्री। ठीक है, छियानवे में से तीन इंच माइनस हो गया, तिरानवे इंच बचा, ये बराबर एक पाइप हो गया, एक पीस। ये दोस्तों आपका सारा पाइप कट चुका है। और दरवाज़ा की बात अब आ जाती है। दरवाज़ा दोस्तों आपको जब भी कटिंग करना है आपको ऊपर से तीन सूत माइनस करना है, क्योंकि इसमें जो दरवाज़ा बनाएंगे दोस्तों इसमें आप जो है Partition door बनाएंगे, तो हाइट में आपको केवल तीन सूत माइनस करना है। नीचे बाई चांस कारपेट लगा रहे हैं या फ्लोरिंग अप डाउन है तो आप और माइनस कर सकते हैं, बट अगर फ्लोरिंग एकदम प्लेन है, लेवल है, वाटर लेवल निकला हुआ है, तो आपको केवल थ्री एट माइनस करना है। ठीक है, तीन सूता हाइट में। और चौड़ाई में दोस्तों आपको केवल जो है, केवल केवल आप याद रखिए, इसमें इंचिस का खांचा मारा जाता है दरवाजे में, आपको इसमें माइनस केवल दो सूत करना पड़ता है, जिसको वन फोर बोलते हैं चौड़ाई में। ठीक है, इतना माइनस करने के बाद जो आपका ये पौना दो बाई पौना दो का टॉप और बॉटम वर्टिकल रहेगा, उसके हिसाब से माइनस करके बीच का मिडल और ऊपर नीचे का कटिंग कर सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों ज़्यादा वीडियो लंबा हो जाएगा, इसलिए मैं आपको दरवाजे का मेजरमेंट वगैरह नहीं बताया, बट फिर भी आपको मैं लगभग पचास परसेंट तो ऐसे ही बता दिया हूँ, कुछ थोड़ा बाकी है बट दोस्तों इसलिए मैं ज़्यादा वीडियो लंबा नहीं बनाना चाहता, इसलिए फिर भी मैं आपको बता चुका हूँ। अगर आप लोग ज़्यादा कमेंट करेंगे दोस्तों, स्पेशल मैं डोर डोर के बारे में वीडियो लेके आऊँगा, ठीक है, इसके बारे में पूरी डिटेल में बात करेंगे उस वीडियो में। तो दोस्तों अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिए, और दोस्तों अगर हमारे चैनल पे आप पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब यार ज़रूर करिए। आप लोग से मैं कितना रिक्वेस्ट करता हूँ। चलिए दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो like share subscribe करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।